नमस्कार, मैं Sunil Verma आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर। आप सभी को गुड आफ्टरनून। आप सभी का स्वागत है World Geography अर्थात विश्व भूगोल की हमारी क्लास में, जिसमें हम बात कर रहे हैं विश्व भूगोल के एक यूनिट जिसका नाम है जलवायु विज्ञान अर्थात क्लाइमेटोलॉजी। जलवायु विज्ञान जैसा कि आपको पता है एक टफ एरिया है, लेकिन उसको आसान बनाने का प्रयास आपके और मेरे द्वारा किया जा रहा है। इसी जर्नी को आज भी हम आगे बढ़ाएंगे। आप सभी को गुड आफ्टरनून, आप सभी का स्वागत है, आप सभी का अभिनंदन। चलिए हम अपने session को आगे बढ़ाते हैं। हम लोग जुड़े हुए हैं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर, जहां के रिजल्ट्स, इसके फीचर्स और इसके टॉपर्स आपके सामने हैं। इससे क्या होगा, इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि जो आपकी जर्नी है वह किस डायरेक्शन में आगे बढ़ने वाली है। ये हमारे जो, जो World Geography है उसकी फोर्टी सेवन्थ क्लास है, फोर्टी सिक्स क्लासेस इससे पहले हो चुकी हैं। आपने उनको देखा है, उनको समझा है और साथ ही साथ उन क्लासेस में जो अभी तक के हमारे कॉन्सेप्ट हैं उस पर अपनी पकड़ मजबूत की है। आप लोगों के जो मैसेज आ रहे हैं वह हमें उत्साहित कर रहे हैं कि हम अपने प्रयास को, अपनी मेहनत को इसी डायरेक्शन में और अच्छे से आपके सामने लेकर आएँ। तो हमारा जो प्रयास है जीएस के सेगमेंट को आसान बनाने का, ये सतत रूप से चलता रहेगा। बस आपका प्यार और सहयोग चाहिए। टॉपिक मैं डिस्कस कर रहा हूँ तो आप में से अधिकांश स्टूडेंट की जिज्ञासा मेरे विषय में जानने की हो सकती है। संक्षिप्त परिचय यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको पढ़ लीजिएगा। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। नाम है सुनील वर्मा अनअकैडमी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको ज्वाइन कर लीजिए। प्राइस हाइक होने वाली है तो प्राइस हाइक हो उससे पहले आप क्या कर सकते हैं, आप इस कोड को यूज करके कोर्स प्राप्त कर सकते हैं। जब भी Subscription लीजिए तो जो सबसे ज़्यादा ध्यान देना है वह होता है एजुकेटर कोड या रेफरल कोड। मेरा एजुकेटर या रेफरल कोड यही है, सिर्फ और सिर्फ यही है। आप इस कोड को ही यूज करेंगे तो ही मैं आपको पर्सनल गाइडेंस दे पाऊंगा। और मेरे पर्सनल गाइडेंस कितना खास होता है आप मेरे टेलीग्राम पर जाकर चेक कर सकते हैं, मुझसे जुड़कर हमारी टीम से पता कर सकते हैं। कोर्स अगर आप ईएमआई पर लेना चाहते हैं तो ईएमआई पर भी ले सकते हैं, और कोई भी कोर्स लेना हो तो आप मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। पर्सनल मैसेज कैसे कर सकते हैं, आप मेरे टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। टेलीग्राम पर जब जुड़ जाएंगे तो मैं उसका एडमिन हूँ, मेरी प्रोफाइल आपको दिख जाएगी। मेरी प्रोफाइल पर क्लिक कीजिएगा और मुझे पर्सनल मैसेज भेज दीजिएगा। किस प्रकार का पर्सनल मैसेज कि सर हमें कोर्स लेना है, प्लीज़ हमको जानकारी दिलवा दीजिए। तो हमारे जो टीम है आपको फीस की जानकारी, कोर्स की जानकारी, उसके फीचर्स की जानकारी, पूरी जानकारी आपको पहुंचा देगी और ये भी बता देगी कि किस तरह से आप उसी कोर्स को उस आ, कम कीमत पर और साथ ही साथ बेहतर गाइडेंस के साथ आप कोर्स ले सकते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, कोर्स लेना काफ़ी आसान हो चुका है। टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, मुझे पर्सनल मैसेज कर दीजिए, टीम जानकारी आपको दे दीजिए। हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पर, और कल हम लोगों ने टॉपिक पर वायुमंडल और पृथ्वी पर जो तापमान की प्रक्रिया है उसमें एक पहला जो कॉन्सेप्ट है सामान्य ताप पतन दर, इसको पढ़ा था। अब इसके आगे की जर्नी हमें आज जो है तय करनी है, तो प्लीज़ एक बार कंफर्म कर दीजिए, एक बार आप सब लोग कंफर्म कर दीजिए। मेरी आवाज़ तो जा रही है ना आप सबको? आप सबको नमस्कार, आप सबको नमस्कार। तो आप, आप सब लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं, तो मैं आपसे एक, आज तक देखो मैंने कभी इस तरह के प्रश्न नहीं पूछे और ना तो मैं कभी पूछता हूँ, मुझे लगता है कि इन तरह के प्रश्नों से समय थोड़ा सा ख़राब होता है। लेकिन आज मैं आपको आपका दो मिनट लेना चाहूँगा एक कमेंट के माध्यम से। मुझे ये बताइए कि जब हम आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मना रहे हैं तो कौन सा संकल्प आपने लिया है जो हमारे देश, हमारे सोसाइटी, हमारे समाज और साथ ही साथ सभी वर्गों को लेकर आगे बढ़ने वाला है? कोई ऐसा संकल्प जिसको आप चाहते हैं कि आने वाले समय में मैं ऐसा करके अपने देश, अपने समाज को आगे बढ़ाऊंगा, कोई भी, कोई कैसा आ, आ, आपका जो सपना हो, आप, आप, आपकी आकांक्षा हो, कोई भी ऐसा, प्लीज़ बताइए। क्या आप लोगों ने कोई रेजोल्यूशन, कोई प्रस्ताव, कोई प्रतिज्ञा ली है कि आने वाले समय में आप देश को कोई योगदान देना चाहते हैं अपना? आ, एक आईडी से आया कि सर हम जिस पोस्ट पर आएंगे ऑनेस्टली वर्क करेंगे। वेरी गुड, वेरी गुड। एक आईडी से कहा गया हम निष्पक्ष रहने की कोशिश करें। वेरी शान, बहुत शान। एक लोग कह रहे हैं कि अगर मैं IAS करूंगा लेकिन नहीं हुआ तो एनजीओ खोलेंगे, किसानों की मदद करेंगे। वेरी गुड, वेरी गुड। कुछ, कुछ लोगों ने लिखा कलेक्टर और जो है कि कलेक्टर बन के हेल्थ और एजुकेशन। वेरी नाइस। हेल्थ और एजुकेशन एक ऐसा सेक्टर है, जैसे मेरा मानना है, मैंने भी संकल्प लिया है, मैंने संकल्प ये लिया है कि मैं अधिक से अधिक क्लासेस आपके बीच में लेकर आऊँगा और मेरा प्रयास ये होगा कि जो शिक्षा का ये प्रसार है इसको और तेज किया जाए। और जैसा कि आपने देखा, आप लोग मुझसे कह रहे थे कि सर आप World Geography पूरी करवाओगे कि नहीं, इंडियन ज्योग्राफी पूरी करवाओगे कि नहीं, मैंने करवाया ना यूट्यूब पर। इस कोर्स को ख़रीदने के लिए लोग दो-दो लाख रुपए खर्च करते हैं, मैंने देखो कितना ज़्यादा कोर्स यहाँ पर करवाया। करंट अफेयर्स आपको वही पढ़ा रहा हूँ जो ऐप पर पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो इसी तरह से और भी सेगमेंट आपके बीच में लेकर आऊँगा। इसी तरह से हमें प्रयास करना है हर व्यक्ति तक शिक्षा पहुँचे, हर व्यक्ति जो अपना वो शिक्षित होकर अपना स्किल डेवलप करे, अपने अधिकारों को जाने, अपने कर्तव्यों को जाने, अपने समाज और सोसाइटी के जो उसके उसके ऊपर दायित्व है उसको समझे, अपनी प्रकृति को समझे, अपने पर्यावरण को समझे, अपने देश अपनी दुनिया को समझे और उसमें अपना भी एक योगदान दे सके। वह जीवन ही क्या जीवन जिसमें हम अपने समाज अपने देश के लिए कुछ ना कर पाएँ। तो इस 15 अगस्त को हम सभी के लिए एक बहुत सुनहरा अवसर है। हम एक प्रस्ताव, एक संकल्प लें। संकल्प क्या होना चाहिए कि जो सपना हमारे फ्रीडम फाइटर ने देखा था, स्वतंत्रता सेनानियों ने देखा था, उनके सपने में एक हम अपना भी जो है कि योगदान जोड़ दें। उनके सपना, अर्थात उनका जो सपना था भारत को बनाने का, किस तरह का भारत आपने कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ा होगा, आप पढ़ेंगे भी तो उसी प्रकार के भारत को हम आगे बनाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, चलिए, थैंक यू, थैंक यू. चलिए session को स्टार्ट किया जाए, session को स्टार्ट किया जाए। इजाजत दें आप सब लोग। वेरी गुड, वेरी गुड, चल ओके ओके ठीक। तो चलिए इसी बात पर session को, जो आपके सामने वीडियो है जिसको आप देख रहे हैं, उसको लाइक कर दीजिए, उसको शेयर कर दीजिए, ठीक है, लाइक और शेयर कर दीजिए, अपने दोस्तों के बीच में पहुंचा दीजिए। session को स्टार्ट करते हैं। कल हम लोगों ने एक कॉन्सेप्ट देखा और कॉन्सेप्ट फिर से वही था, फिर से उस कॉन्सेप्ट को दो मिनट में रिवाइज करवा के मैं आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है। अ, ये हमारी पृथ्वी, ठीक, और यह हमारा इक्वेटर, ठीक। इस पृथ्वी से लगा हुआ ये हमारा वायुमंडल, ये हमारा वायुमंडल। बस दो मिनट में कल वाला कॉन्सेप्ट मैं रिवीजन करवाकर आगे बढ़ रहा हूं, ताकि जो लोग नए हों वो भी क्या हो सके, इस क्लास का वो समझ सकें, टॉपिक को समझ सकें। हमने कहा ये हमारी पृथ्वी, इस पृथ्वी से लगा हुआ ये वायुमंडल। यह जो वायुमंडल है अपनी एनर्जी कहाँ से प्राप्त करता है? यह अपनी एनर्जी प्राप्त करता है सूर्य से। सूर्य से यह किरणें आ रही हैं। ये जो किरणें आ रही हैं, इन किरणों में क्या है? सूर्य की इन किरणों में क्या है? इन किरणों में प्रकाश है। इन किरणों में क्या है? ऊष्मा है। आप देखिए, जब ये प्रकाश और ऊष्मा पृथ्वी की सतह तक आएगा तो ध्यान दीजिएगा, इस सतह को क्या मिल रहा है? इस सतह को मिल रहा है हीट, हीट अर्थात ऊष्मा। तो यह सतह क्या हो जाएगा? गर्म हो जाएगा, यह गर्म हो जाएगा। फिर प्रश्न आएगा कि सर सिर्फ इस सतह को थोड़ी मिल रहा है, यह तो ऊष्मा इस वायुमंडल को भी मिल रहा है। जी हाँ, वायुमंडल को मिल रहा है, लेकिन वायुमंडल यह जो किरणें आ रही हैं, इन किरणों को, जो सूर्य से आने वाली किरणें हैं, इनको बोला जाता है सूर्यातप। जैसा कि हमने कल कहा, इसमें दो शब्द हैं। एक ये जो सूर्यातप हम कहते हैं, सूर्य से आने वाला तापमान, अर्थात ये जो सूर्य की किरणें आ रही हैं इनमें है प्रकाश और इन्हीं में है क्या है, ऊष्मा। ऊष्मा से ही तो क्या बना है, तप बना है, तापमान बना है। तो अब ये जो किरणें आ रही हैं तो पृथ्वी की सतह तक आ जाएंगे, पृथ्वी की सतह इनको एब्जॉर्ब करेगी, इनको अवशोषित करेगी। और जब पृथ्वी की सतह इनको एब्जॉर्ब करेगी किरणों को, तो पृथ्वी की सतह क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। अब ये जो सूर्य तप आ रहा है इसका अवशोषण, उसका अवशोषण बहुत न के बराबर कम मात्रा में यह वायुमंडल के द्वारा किया जाता है। तो अवशोषण बहुत कम किया जाता है, इस वजह से वायुमंडल क्या होगा, इन किरणों से ज़्यादा गर्म नहीं होगा। लेकिन अब अगली जो प्रक्रिया होगी उससे हमारा जो वायुमंडल वो भी गर्म होगा। तो सूर्य की किरणें वायुमंडल से होते हुए आई, वायुमंडल ने इन किरणों को जाने दिया, पृथ्वी की सतह तक आई। पृथ्वी की सतह को जब ऊष्मा लगातार मिलती रहेगी तो पृथ्वी की सतह क्या हो गई, गर्म हो गई। पृथ्वी की सतह जब गर्म हो गई फिर ये क्या करेगी, अपने यहाँ से ये देखिए इस तरह से अपनी ऊष्मा को अंतरिक्ष में भेजने का प्रयास करेगी। कोई चीज़ जब गर्म होती है हीट का ट्रांसफर करती है। कल हमने कहा था आपसे कि आप किचन में जाइए, एक तवा लीजिए, तवा को गैस पर रखिए, गैस चालू कर दीजिए। गैस क्या होगा, जैसे जैसे गर्म होगा आप देखिएगा गैस, आप तवा जैसे आप गैस को चालू करेंगे तवा क्या होगा, गर्म होगा। तवा जैसे जैसे गर्म होने लगेगा आप तवा के पास हाथ लेकर जाएंगे, आपको हीट महसूस होगा, गर्मी महसूस होगा। और कहीं आपने गलती से छू दिया तवा को तो आपको करंट लगेगा। करंट क्यों लगा, आपका हाथ क्यों जला, क्योंकि वो गर्म हुआ। तवा क्यों गर्म हुआ, क्योंकि आप उसको क्या कर रहे थे, हीट दे रहे थे। ठीक इसी तरह से सूर्य की किरणें आ रही हैं, इनमें प्रकाश के साथ साथ ऊष्मा है। इन किरणों की ऊष्मा से पृथ्वी की सतह गर्म हुई। पृथ्वी की जब सतह गर्म हुई तो यह क्या करेगी, अपनी ऊष्मा को फिर अंतरिक्ष में भेजेगी। जैसे तवा से हीट निकल रहा है ऐसे ही क्या होगा, यहाँ पृथ्वी की सतह से भी हीट निकलेगा। हीट ही तो निकलता है। आप देखिए ना, जब हम लोग क्या करते हैं, दोपहर में हम बाहर निकल जाते हैं और दोपहर में जब हम बाहर निकलते हैं हमारे पैर जलने लगते हैं। पैर क्यों जलते हैं, क्योंकि ज़मीन सतह क्या हो चुकी है, गर्म हो चुकी है। तो आखिर जब ज़मीन गर्म हो चुकी है तो ये भी तो अपनी ऊष्मा भेजेगी। आपको पता है तापमान कभी भी स्थायी नहीं रहता। तापमान का क्या होता है, स्थानांतरण होता है। किस तरह से स्थानांतरण होता है, तापमान का हमेशा लो टेम्परेचर से, सॉरी, हमेशा टेम्परेचर जो है, एक सेकंड, हमेशा टेम्परेचर जो है हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की ओर क्या होता है, टेम्परेचर का ट्रांसफर होता है। अर्थात यहाँ पर सूर्य के अंदर गर्मी थी, उष्मा थी, तो यहाँ से क्या हुई, सूर्य की किरणें इधर की ओर आई, क्योंकि इधर क्या था, उष्मा कम थी। जब ये पृथ्वी की सतह गर्म हो गई, अब यहाँ का टेम्परेचर जब बढ़ गया, ये अपनी हीट को क्या करेगी, अंतरिक्ष में भेजेगी। इससे क्या पता चल रहा है, टेम्परेचर का हमेशा ट्रांसफर होता है हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की ओर। अब देखिए अब क्या होगा, ये जब पार्थिव विकिरण यह जो पार्थिव विकिरण है जो कि पृथ्वी के द्वारा भेजा जा रहा है, पृथ्वी जब अपनी ऊष्मा अंतरिक्ष में भेज रही है, इसको बोलते हैं पार्थिव विकिरण, इसको बोलते हैं पार्थिव विकिरण। अब ये जो पार्थिव विकिरण है इसका अवशोषण, इसका अवशोषण वायुमंडल के द्वारा किया जाएगा, इसका अवशोषण वायुमंडल के द्वारा किया जाएगा। तो जब वायुमंडल इस पार्थिव विकिरण का अवशोषण करेगा तो इसमें भी तो क्या है, हीट ही है ना, इसमें भी तो हीट है। तो अब क्या होगा, वायुमंडल हमारा गर्म हो जाएगा। अब हमारा वायुमंडल क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। और जब वायुमंडल गर्म हो गया तो हमें गर्मी ज़्यादा लगेगी। अब देखिए जमीन भी गर्म हो चुकी है, वायुमंडल भी गर्म हो चुका है, तो गर्मी ज़्यादा लगेगी। यह कंडीशन कब होती है, यह दो से लेकर तीन बजे या एक बजे से लेकर तीन बजे तक यह कंडीशन होती है। अर्थात जब पृथ्वी की सतह भी गर्म है, वायुमंडल भी गर्म है, तो हमें गर्मी सबसे ज़्यादा लगती है। यहाँ तक कल बात हो गई थी। और मैंने ये भी आपको कल बता दिया था कि देखिए चूंकि यहाँ पर ये जो वायुमंडल है पृथ्वी की सतह से लगा हुआ है, तो जब भी कोई भी सरफेस किसी दूसरे, जैसे यह वायुमंडल है ये लगा हुआ है, किससे लगा हुआ है, हमारे पृथ्वी की सतह से लगा हुआ है, पृथ्वी की सतह से। अब ध्यान दीजिएगा, पृथ्वी की सतह जैसे जैसे गर्म हो रही है, पृथ्वी की सतह जैसे जैसे गर्म हो रही है उसके संपर्क में आने वाली वायु भी क्या होगी, गर्म होने लगी। अर्थात वायुमंडल कहाँ होगा, नीचे से ऊपर की ओर गर्म होगा, क्योंकि एनर्जी हीट का जो सोर्स है वह नीचे की ओर है। तो कल मैंने आपको बताया था क्योंकि वायुमंडल नीचे से ऊपर की ओर गर्म होता है, दूसरा वायुमंडल ऊपर की ओर जैसे जैसे जाते हैं विरल होने लगता है। विरल होने का मतलब है गैसें एक दूसरे से दूर दूर होती हैं। अब देखिए जब गैसें दूर दूर होंगी तो टेम्परेचर का अवशोषण क्या करेंगे, कम करेंगे। और जब टेम्परेचर का अवशोषण वह कम करेंगे, टेम्परेचर का अवशोषण कम करेंगे, हीट का अवशोषण वह कम करेंगे, तो वहां पर गर्मी क्या होगी, कम होगी। आप खुद समझिए, अभी हम क्या करें, ब्लैक कलर का टी शर्ट पहनकर धूप में चले जाएं, गर्मी ज़्यादा लगेगी। क्यों? क्योंकि यह ब्लैक कलर की टी शर्ट क्या करेगी, हीट का जो सूर्य की किरणें आ रही हैं इनको एब्जॉर्ब कर लेगी, गर्मी लगेगी। लेकिन हम ऐसे कोई एकदम चिकना कलर का, हल्का कलर का कोई कपड़ा पहन के जाएंगे तो क्या हो जाएगा, सूर्य की किरणें रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, तो हमें गर्मी कम लगेगी। ठीक इसी तरह से आप खुद समझिए कि कोई चीज़ जो हीट को एब्जॉर्ब कर सकती हो, हीट को एब्जॉर्ब कर सकती हो, और हीट को एब्जॉर्ब करने वाली जब ज़्यादा यूनिट्स पार्टिकल्स रहेंगे तो हीट का ज़्यादा एब्जॉर्प्शन करेंगे, अवशोषण करेंगे। जब हीट को एब्जॉर्ब करने वाले पार्टिकल्स ही कम है, दूर दूर हैं, तो वहाँ पर टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा। तो ये हमने कल बताया था कि जैसे जैसे हम क्या होता है वायुमंडल में ऊपर की ओर जाते हैं, तापमान क्या होता है, कम होता है। तापमान किस दर से कम होता है, प्रत्येक जो है कि एक किलोमीटर की ऊंचाई पर 6.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर क्या होता है, कम होता है। प्रत्येक एक किलोमीटर की ऊंचाई पर 6.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर क्या होता है, कम होता है। ठीक है, क्लियर हो गया, यहां तक क्लियर हो गया।
यहां तक क्लियर हो गया। अब इसी जर्नी को आगे बढ़ाना। इससे क्या पता चला, हमने कल आपको बताया था कि जैसे जैसे हाइट बढ़ेगी, जैसे जैसे हाइट बढ़ेगी टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा। अर्थात हाइट और टेम्परेचर में क्या है, इनवर्स रिलेशन। कल हमने प्रूव कर दिया था, कल हमने बहुत डिटेल में इसको जाके प्रूव किया था, आज तो सिर्फ मैंने ब्रीफ किया है। दूसरा, कल मैंने आपको यह भी बताया था कि जैसे जैसे ऊपर की ओर जाएंगे, वायुमंडल में जैसे जैसे ऊपर जाएंगे, है ना, तो ऊंचाई के अनुसार, ऊंचाई के अनुसार गैसों की सघनता क्या होती है, कम होती है। गैसों की सघनता कम होती है। यहां पर भी इनवर्स रिलेशन। एक सेकंड, मैं इसको पूरा मिटा के कुछ नियम लिख दे रहा हूं, कुछ फॉर्मूले लिख दे रहा हूं। ये जो फॉर्मूले लिख रहा हूं इन्हीं को याद कर लीजिएगा या इनको समझ लीजिए। कल मैंने बहुत डिटेल में समझाया, समझ लीजिए इसको। हमने कल कहा था आपको कि जैसे जैसे वायुमंडल में ऊंचाई बढ़ेगी, ठीक है, टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा। अर्थात ऊंचाई, हाइट और टेम्परेचर में क्या है, इनवर्स रिलेशन। दूसरा हमने आपको प्रूव किया था कि जैसे जैसे हम ऊंचाई की ओर जाएंगे, ऊंचाई की ओर जाएंगे, गैसों की सघनता क्या होगी, कम होगी। गैसों की सघनता कम होगी। अर्थात गैसों की सघनता का ऊंचाई से क्या है, इनवर्स रिलेशन। अगला जो हमने नियम बताया था कि जहां पर गैसों की सघनता का, गैसों की सघनता का समानुपाती संबंध होता है, समानुपाती या जो है कि डायरेक्ट रिलेशन होता है किससे, तापमान से, तापमान से, तापमान से। अर्थात जहां पर गैसों की सघनता ज्यादा होगी वहां पर तापमान ज्यादा होगा। इसके पीछे का कारण भी यहां पर लिख दें। कारण यह है कि गैसों की सघनता, गैसों की डेंसिटी, यहां पर देखो गैसों की डेंसिटी का मतलब क्या है, जितना गैसों की डेंसिटी होगी हीट का एब्जॉर्प्शन उतना ही ज्यादा होगा, हीट का एब्जॉर्प्शन या अवशोषण उतना ही क्या होगा, ज्यादा होगा। इन चीजों को अगर आप याद कर समझ पाए होंगे तो अपने आप देखिएगा आगे की भी जर्नी काफी इजी होने वाली। क्या हम लोग इस चीज को समझ पाए? क्या हम लोग इन चीजों को समझ पाए? ये तीन फॉर्मूले कल मैंने इनको प्रूव किया था, कल 50 मिनट की क्लास में इन्हीं सब चीजों को मैंने प्रूव किया था। प्लीज बता दीजिए, प्लीज बता दीजिए, प्लीज एक बार बता दीजिए। अब देखिए, ठीक है, आ, अभिमन्यु चौरसिया सर बेसिक से जब आप स्टार्ट करेंगे प्री रिप्लाई, बेसिक से ही चल रहा है बच्चे, बेसिक से ही चल रहा है। ओके, ये बेसिक से ही चल रहा है, हर क्लास में बहुत बेसिक से बताता हूँ।
चल ओके, आगे बढ़ते हैं। यहां तक हम लोगों ने कल प्रूव कर लिया था। इसी देखिए, इस सब चीजों को कल मैंने काफी डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है, समझा दिया। आज जो हमें पढ़ना है वह है, अभी तक हम लोगों ने जो समझ लिया उसको यहां पर लिख लेते हैं, क्योंकि उससे बस अपोजिट कंडीशन है। हमने कल यह देखा था कि जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जा रहे हैं, वायुमंडल में ऊंचाई पर जा रहे हैं, तापमान क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तापमान कम हो रहा है। और तापमान जो कम हो रहा है इसके पीछे दो कारण। पहला कारण यह है कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं वायु क्या होती है, विरल होती है। वायु विरल, विरल का मतलब होता है दूर दूर होती है। इसकी वजह से हीट का एब्जॉर्प्शन या हीट का अवशोषण कम ही कर पाते हैं। अब कम गैसें हैं तो हीट का अवशोषण क्या हो कर पाएंगे, कम कर पाएंगे, और इसके वजह से तापमान क्या होता है, कम होता है। ठीक है, दूसरा कारण है कि जो पृथ्वी की सतह है, जो पृथ्वी की सतह है उसी से क्या होता है, पृथ्वी की सतह से ही वायुमंडल को ऊष्मा मिलती है। वायुमंडल को क्या मिलता है, ऊष्मा मिलती है, वायुमंडल को ऊष्मा मिलती है। तो अब देखिए, जब पृथ्वी की सतह से ही वायुमंडल को ऊष्मा मिल रही है तो हम क्या होगा, जैसे जैसे सतह से ऊपर जाएंगे, सतह से जैसे जैसे ऊपर जाएंगे, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे क्या होगा, ऊपर जाएंगे हम हीट के या हीट के सोर्स से, हीट के सोर्स से क्या होगा, दूर जाएंगे, हीट के सोर्स से दूर जाएंगे। फलस्वरूप ऊपर वाला वायुमंडल को क्या होगा, वह हीट के सोर्स से दूर होगा, तो वहां पर टेम्परेचर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जैसे कि हमने कहा ये पृथ्वी, यही जब सतह गर्म होगी तो इसके संपर्क वाली वायु सबसे ज्यादा गर्म। अब यहाँ की जो वायु है एक तो दूर दूर है और हीट के सोर्स, हीट का सोर्स यहाँ पर ये रहा, तो इससे जब दूर है अपने आप क्या होगा, वह कम गर्म होगा। अब देखिए, ये तो होता है सामान्य चीज, और इसी को कल हमने कहा था सामान्य ताप पतन दर, इसी को हमने बोला था सामान्य ताप पतन दर, इसी को हमने समझा था। अब देखिए, इसी में कई बार सामान्य ताप पतन दर के विपरीत ऊंचाई में वृद्धि के साथ तापमान में वृद्धि होती है। अर्थात अभी तक जो हमने कंडीशन कल समझा, अभी समझा, अब कहा जा रहा है कि हमेशा ऐसा नहीं होता, कई बार इसके अपवाद देखने को मिलते हैं। अर्थात जब हम क्या करें, हम ऊंचाई की ओर जाएं, ऊंचाई की ओर जाएं और ऊंचाई पर जाने पर तापमान गिरने की बजाय या कम होने की बजाय, गिरने की बजाय या कम होने के बजाय तापमान क्या है, बढ़े, तापमान बढ़े, तो इसे बोलते हैं तापमान का व्युत्क्रमण, इसे बोलते हैं तापमान का व्युत्क्रमण या तापमान का प्रतिलोमन, या इसको बोलते हैं निगेटिव लैप्स रेट। निगेटिव क्यों कह रहे हैं? क्योंकि नॉर्मल लैप्स रेट क्या था, ध्यान दीजिएगा, नॉर्मल लैप्स रेट क्या था, नॉर्मल लैप्स रेट अर्थात सामान्य ताप पतन दर क्या था कि भैया हम जैसे जैसे क्या होगा ऊंचाई पर जाएंगे तापमान कम होगा, तापमान क्या होगा, एक सेकेंड, जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाएंगे तापमान क्या होगा, कम होगा। यही हो रहा था। और इसी से हमने कल देखा था कि हम एक किलोमीटर की ऊंचाई पर जा रहे थे तो 6.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कम हो रहा था, दो किलोमीटर की ऊंचाई पर जा रहे थे तो 13 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कम हो रहा था। यही तो हो रहा था कल। लेकिन कई बार यह बताया जा रहा है कि नहीं, ऐसी कंडीशन नहीं होगी, हम ऊंचाई पर जाएंगे तो ऊंचाई पर क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ, यह जो निगेटिव लैप्स रेट है इसका मतलब क्या हुआ कि नीचे क्या होगी, ठंडी हवा, नीचे ठंडी हवा और उसके ऊपर, उसके ऊपर, उसके ऊपर गर्म हवा, गर्म हवा। तभी तो क्या होगा, देखिए नीचे ठंडी हवा है, टेम्परेचर कम है, और ऊपर की ओर आए तो गर्म हवा मिल गई, तभी तो क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा। वायुमंडल का जब क्या हो, जब वायुमंडल में हम ऊपर की ओर जाएं तो टेम्परेचर घटने के बजाय बढ़ने लगे। इसका मतलब नीचे है ठंडी हवा, ऊपर की ओर आए तो हमें गर्म हवा मिले, क्योंकि वायुमंडल में तो क्या हवा ही तो मिलेगा ना, वायुमंडल में पानी गर्म तो नहीं मिलेगा ना, स्थल गर्म तो नहीं मिलेगा ना। ये किसकी बात हो रही है, वायुमंडल की बात हो रही है। तो वायुमंडल में जो हम ऊपर की ओर जाएं टेम्परेचर घटने के बजाय बढ़ने लगे, इसका मतलब एक तभी होगा जब ठंडी हवा के ऊपर गर्म हवा हो, तो इसी को बोलते हैं निगेटिव लैप्स रेट। क्या सिर्फ आप इस लाइन को समझ पाए, इस परिभाषा को समझ पाए कि निगेटिव लैप्स रेट या फिर, अ, जो है कि तापमान का प्रतिलोमन, तापमान का व्युत्क्रमण या ऋणात्मक ताप पतन दर क्या होता है, ये तीनों शब्द एक ही हैं, जिनका अर्थ है ऊंचाई की ओर जब हम जाएं तो तापमान कम होने के बजाय बढ़ने लगे, इसी को हम क्या बोलते हैं, तापमान का प्रतिलोमन बोलते हैं। क्या इस सिर्फ, सिर्फ इस शब्द को आप समझ पाए? क्लियर हो गया? ओके ठीक, अब आगे बढ़ते देखिए तो हमने क्या देखा, negative lapse rate, negative lapse rate या तापमान का प्रतिलोमन या तापमान का प्रतिलोमन, तापमान का प्रतिलोमन का अर्थ क्या है? अपेक्षाकृत ठंडी वायु के ऊपर गर्म वायु का होना, अपेक्षाकृत ठंडी वायु के ऊपर गर्म वायु का होना। फिर से इसको समझ लीजिए, ये हमारी पृथ्वी, इस पृथ्वी के समीप ये जो हमारा वायुमंडल है, ये देखिए ये वायुमंडल, ये क्या है, ये देखिए ये वायुमंडल है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो वायुमंडल है नीचे वाला, ये नीचे वाला जो वायुमंडल है ये क्या हो जाए, ठंडा है, और इसके ऊपर यहाँ का जो वायुमंडल है ये क्या हो जाए, गर्म हो जाए। तभी तो क्या होगा, अपेक्षाकृत ठंडी वायु के ऊपर गर्म वायु जब होगी तभी तो हम ऊपर की ओर जब जाएंगे, सतह से ऊपर की ओर, तो हमें क्या मिलेगा, गर्म वायु मिलेगी। इसी को बोलते हैं negative lapse rate of temperature, या इसी को बोलते हैं तापमान का व्युत्क्रमण, या इसी को बोलते हैं तापीय प्रतिलोमन। तीनों का अर्थ एक ही है, ठीक है। यह स्थिति सतह पर भी हो सकती है और ऊपर भी। अब देखिए क्या लिखा हुआ है कि अब हम इस स्थिति में प्रवेश कर रहे हैं कि आखिर ये स्थिति कैसे उत्पन्न होगी, हमें इसके साइंस को समझना है। और आप यहां पर प्रश्न कर सकते हैं कि सर आखिर इस साइंस को हमें क्यों समझना है। तो दरअसल यह जलवायु का, हमारे मौसम का एक ऐसा घटनाक्रम है जो हमारे यातायात को प्रभावित करता है, हमारी एक्टिविटी को प्रभावित करता है। अभी देखेंगे कैसे प्रभावित करता है। और यह हमारे बीच का घटनाक्रम है जिसको, जिसका इंपैक्ट किसी, जहां पर भी ये कंडीशन होगी ना, निगेटिव लैप्स रेट या तापीय प्रतिलोमन की कंडीशन होगी, वहां का मौसम इस इस घटनाक्रम से काफी ज्यादा प्रभावित होता है, वहां के लोग प्रभावित होते हैं। और ये परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से तो काफी इंपॉर्टेंट है ही है। यहां से जो प्रश्न बनाए जाते हैं जब उनको स्टेटमेंट के तौर पर दिया जाता है तो आप उलझ जाते हैं। आप देखिएगा जब आप इस क्लास को कर लेंगे तो उलझने का तो छोड़ दीजिए, जब भी कोई पूछेगा एक क्लियर कट तरीके से आप इस टॉपिक को प्रेजेंट कर पाएंगे, ठीक है। देखिए तो हमने कहा यह स्थिति सतह पर भी हो सकती है, ऊपर भी। सतह पर मतलब ये देखिए हमारी पृथ्वी, और इस पृथ्वी के समीप भी, पृथ्वी का, पृथ्वी के समीप में भी यह कंडीशन हो सकती है और वायुमंडल के ऊपर भी, ऊपरी भाग में भी हो सकती है। ये कंडीशन क्यों होगी, इसी साइंस को हमें समझना है, ठीक है। अब देखें इसकी तीन स्थितियां लेते हैं, इसकी स्थितियां लेते हैं। अच्छा, इसको मैं समान तौर पर भी समझा दूं कि जो तापीय प्रतिलोमन होता है, चूंकि ये कई जगहों पर देखने को मिलेगा, कई जगहों पर देखने को मिलेगा, इसीलिए उनका नामकरण भी अलग-अलग क्षेत्रों में दिखाई देगा। जैसे ध्रुवीय प्रदेशों में, अब देखिए ध्रुवीय प्रदेशों में मैं यहाँ पर ब्रीफ में आपको समझा रहा हूं, फिर मैं एक-एक करके डिटेल में समझाऊंगा क्यों ऐसा होता है। आप समझिए, ये रहा हमारी पृथ्वी और इस पृथ्वी पर ये रहा, मान लेते हैं हमारा नॉर्थ पोल और ये रहा आपका साउथ पोल, ठीक है। ये हमारा साउथ पोल हो गया, ये हमारा नॉर्थ पोल हो गया, ठीक है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। अब देखिए नॉर्थ पोल और साउथ पोल का मतलब क्या है, यहाँ पर है बर्फ, यहाँ पर है बर्फ, ठीक है, यहाँ पर है क्या, बर्फ। बर्फ, बर्फ क्यों है? क्योंकि वहां पर तो गर्मी पड़ती नहीं ना। पोल वाला क्षेत्र मतलब क्या है, वहां पर लगभग 9 से 10 महीने केवल बर्फ ही बर्फ है। और जो 2 महीने हैं जिनमें हम कह रहे हैं कि बर्फ नहीं है, वहां पे बर्फ नहीं गिरती है, लेकिन बर्फ वहां पर बनी रहती है। अर्थात सतह पर तो हमेशा बर्फ है, 2 महीने बस ये समझ लीजिए बर्फ गिर नहीं रही है, अर्थात वायु से बर्फ नहीं गिर रही, अदरवाइज हमेशा बर्फ है। अब समझिए कि यहाँ पर यह एक सरफेस है, ये हमने यहाँ का एक छोटा सा भाग मान लो यहाँ का काट के हमने इसको ऐसे निकाल लिया। अब देखो यहाँ पर एक बर्फ वाला क्षेत्र है, तो जब बर्फ वाला क्षेत्र है इसका मतलब क्या है, ठंडा क्षेत्र है। ठंडे बर्फ के संपर्क में जो वायु आएगी, जो वायु आएगी वह क्या हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी कि नहीं। अब बताइए कि बर्फ रखी हो कहीं पर, आप खुद समझिए कहीं पर बर्फ है, आप लद्दाख वाले क्षेत्र में जाओ और लद्दाख वाले क्षेत्र में जाओ, वहां पर बर्फ का विस्तार है, तो उस बर्फ से लगकर जो हवा चलेगी या उस बर्फ के समीप में संपर्क में जो वायु आएगी वो भी क्या हो जाएगी, ठंडी हो गई। तो ये वायु क्या हो गई, ठंडी हो गई। लेकिन एक बात बताइए, बर्फ तो यहां पर है ना, यह ऊपर का जो वायु है, यहाँ की यह जो वायु है ये तो डायरेक्ट बर्फ के संपर्क में नहीं है, ये तो डायरेक्ट बर्फ के संपर्क में नहीं है। ये क्या होगा, इसकी तुलना में क्या होगा, कम ठंडा होगा कि नहीं? यह इसकी तुलना में कम ठंडा होगा, या दूसरे शब्दों में कहें तो यह थोड़ा सा क्या होगा, गर्म होगा, होगा कि नहीं? प्लीज बताइए। देखिए हम लद्दाख वाले क्षेत्र में गए, लद्दाख वाले क्षेत्र में हम जाते हैं तो स्पेशल जूते पहनते हैं, बड़े-बड़े हम जूते क्यों पहनते हैं, इतनी ठंडा है कि पैर तक गल जाए। अब बताइए जब ये सरफेस है जो बर्फ का विस्तार है, इसके संपर्क में जो हवा आएगी वह क्या गर्म रहेगी? वो तो बिल्कुल ठंडी हो जाएगी ना बर्फ की वजह से। ठंडा सरफेस तो हवा भी ठंडी, लेकिन ये जो ठंडी हवा है ये नीचे वाली हवा ज्यादा ठंडी होगी, क्योंकि इसको ठंडी, इसको ये ठंडे सरफेस से रगड़ खाकर उसके संपर्क में है, ऊपर वाली हवा तो नहीं है, ऊपर वाली हवा तो इसके संपर्क में नहीं है। तो इसकी तुलना में यह भाग क्या होगा, ऊपर वाली जो वायु होगी क्या होगी, यह गर्म होगी, यह क्या होगी, गर्म होगी। और जब यह गर्म होगी तो कंडीशन क्या हो गई, जब हम नीचे से ऊपर की ओर गए, नीचे से ऊपर की ओर गए तो टेम्परेचर घटा कि बढ़ा, बताइए टेम्परेचर घटा कि बढ़ा, प्लीज बताइए टेम्परेचर घटा कि बढ़ा?
अभी भी कुछ लोग लिख रहे हैं टेम्परेचर बढ़ा कि घटा। अरे भैया टेम्परेचर ऊपर की ओर जाओगे तो बढ़ेगा ना, क्योंकि वायु क्या है, गर्म है। जब नीचे ठंडी हवा है और उस ऊपर वाली जो हवा उससे कम ठंडी है, इसका मतलब क्या है, उस वायु का टेम्परेचर क्या है, ज्यादा है। उस वायु का टेम्परेचर क्या है, ज्यादा है। क्लियर? ठीक है, अब देखिए तो यही तो कंडीशन, अर्थात नीचे से जब हम ऊपर की ओर जा रहे हैं तो टेम्परेचर में कमी आ रही है क्या? यहां पर, यहां पर टेम्परेचर में, तापमान में कमी आ रही है कि बढ़ रहा है? तापमान में क्या हो रहा है, बढ़ोतरी हो रही है। तापमान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और जब नीचे से, अर्थात हम वायुमंडल में नीचे से ऊपर की ओर जाएं, तापमान बढ़े, इसी को तापीय प्रतिलोमन बोलते हैं, इसी को तो तापीय प्रतिलोमन बोलते हैं। ठीक है, सामान्य कंडीशन में क्या होता, हमने अभी तक क्या डिस्कस किया था कि भैया जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वायुमंडल क्या होगा, ठंडा होगा। और हमने उसका बताया भी कि कितनी ऊंचाई पर कितना टेम्परेचर कम होगा। लेकिन यहां पर कंडीशन क्या हो गई, अलग हो गई। क्यों कंडीशन अलग हो गई? क्योंकि यहां पर क्या है, एकदम ठंडा वाला भाग। क्लियर हुआ? अब देखिए इसका और एक एग्जाम्पल देखिए, इसका और एक एग्जाम्पल मान लेते हैं आप मैदानी क्षेत्र से हो, मान लो आप मैदानी क्षेत्र से हो और हो हैं भी आप लोग अधिकांश लोग मैदानी क्षेत्र से। मैदानी क्षेत्र में ठंडी का समय है, मैदानी क्षेत्र में ठंडी का समय है और ठंडी के समय क्या हो जाती है हमारी जमीन, मान लो दिसंबर का समय है, दिसंबर और जनवरी का समय है, ठीक है, खूब ठंडी पड़ रही, तो जमीन, अब आप देखिए आप खुद इसका आंसर बता देंगे, जमीन क्या होगा, ठंडा होगा कि गर्म, बताइए एक बार, जमीन ठंडी होगी कि गर्म, प्लीज बताइए, ठंडी होगी गर्म? ठंडी, ठीक है। आपने कहा जमीन सर हो जाएगी बहुत ठंडी, ठीक है। अब जिसकी जमीन गर्म हो रही है, जिसकी जमीन अगर दिसंबर में भी गर्म हो रही है, वह इस ग्रह का प्राणी, प्राणी नहीं है, ठीक है। जिसकी जमीन दिसंबर के माह में भी ठंडी हो, गर्म हो रही है, वह इस ग्रह का प्राणी नहीं है, कंफर्म हो गया। अब देखिए जमीन क्या हो गई, ठंडी हो गई, तो ठंडी जमीन के संपर्क में, ठंडी जमीन के संपर्क में जो वायु आएगी, जो वायु आएगी वह क्या होगी, वायु भी तो क्या हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी कि नहीं, ठंडी हो जाएगी कि नहीं। देखिए आप ठंडी में बिना जूते पहने नहीं निकल सकते, नंगे पैर अगर निकले तो पैर गलने लगता है। क्यों गलता है? दो चीजें, एक तो सरफेस जमीन हमारा ठंडा है और उसके संपर्क में जो हवा है वो भी ठंडी है, तो हवा जब आपको लगता है तो अरे लगता है कि हमारे हाथ पैर गल गए, इसीलिए जूते मोजे पहनते हैं कि नहीं आप लोग, पहनते हैं कि नहीं?
अब देखिए अब क्या हुआ, हवा भी ठंडी हो गई। दिसंबर का समय है, जमीन ठंडी हुई, उसके संपर्क में आने वाली वायु भी क्या हो गई, ठंडी हो गई। लेकिन एक बात बताइए, मान लेते हैं यह, यह सरफेस है, यहां पर नहीं, यहां पर ले लेते हैं, यह सरफेस है और इस सरफ, यह ठंडे सरफेस है, दिसंबर का समय था, यह सरफेस एकदम ठंडा हो गया और इसके संपर्क में जो वायु है ये भी क्या हो गई, ठंडी हो गई, ये भी ठंडी हो गई। ये वायु क्यों ठंडी हो रही है? ये वायु ठंडी होना चाह नहीं रही है दरअसल, लेकिन क्या है, ये जो हमारा सतह है, इस ये चूंकि ये सतह ठंडा है, इसी के कारण, इसी के कारण यह वायु भी ठंडी हो गई। लेकिन ऊपर की जो वायु है, यहाँ की जो वायु है, ये तो क्या है, ये तो हमारे जमीन के संपर्क में नहीं है, ये तो हमारे जमीन के संपर्क में नहीं है। तो जब जमीन के संपर्क में नहीं है तो कंडीशन क्या हो गई, यहां पर कंडीशन क्या हुआ कि यह रहा ठंडी वायु, यह ठंडी वायु, यह गर्म वायु। अर्थात अगर हम नीचे से वायुमंडल में पृथ्वी की सतह से वायुमंडल की ओर ऊपर की ओर जाएं तो टेम्परेचर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। अर्थात ठंडी वायु के ऊपर गर्म वायु, अर्थात इसका टेम्परेचर क्या है, ज्यादा है, इसका टेम्परेचर क्या है, तो टेम्परेचर बढ़ रहा है। ये भी क्या हुआ, ये भी तो टेम्परेचर जो बढ़ रहा है यही तो क्या है, तापीय प्रतिलोमन, यही तो क्या है, तापीय प्रतिलोमन, यही क्या है, तापीय प्रतिलोमन। तो ये भी समझ गए हम लोग। देखो दो एग्जाम्पल मैंने आपको बताए, एक पहला बताया ध्रुवीय क्षेत्र का, दूसरा मैदानी क्षेत्र का, अब एक पर्वतीय क्षेत्र का भी बताएंगे। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? आ, एक स्टूडेंट लिख रहे हैं, गुरुजी आपके समझाने का स्टाइल बेजोड़ है। आप सब लोगों को शुक्रिया जो ऐसा मानते हैं कि मैं समझा पाता हूं, तहे दिल से शुक्रिया, तहे दिल से शुक्रिया। आ, किसी आईडी से कहा जा रहा है सर क्लियर नहीं दिख रहा है, धुंधला दिख रहा है। आप एक बार ना अपने नेट से रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए। आप अपने नेट से रेजोल्यूशन जो आप डिवाइस में मोबाइल देख रहे हैं उसका रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए, हो सकता है 360 पर हो। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। चल यहां पर समझ गए, दो कंडीशन हमने देख लिया, एक हमने देख लिया ध्रुवीय क्षेत्र का, एक हमने ध्रुवीय क्षेत्र का देख लिया, एक मैदानी क्षेत्र का देख लिया, ठीक है। अब हम थोड़ा सा एक और कंडीशन देखते हैं। हम अब बात करते हैं पर्वतों के, ठीक है।
Thank you, thank you. जिन लोगों को लगता है कि मैं समझा पा रहा हूं, थैंक यू सो मच। और मेरी क्लास की यही खासियत है, आ, मैंने देखा है और मैं देख भी रहा हूं, है ना, दो घंटे में पूरा क्लाइमेटोलॉजी, दो घंटे में आ, जो है कि पूरा, मतलब एक टॉपिक उठाया और उसको फिनिश कर दिया। कैसे फिनिश किया जाता है? यहाँ पर एक कोई तर्क दिया गया, मतलब कोई लाइन लिखी हुई है, एक तर्क दिया गया और क्लियर हो गया। और बच्चों को लगता है हम समझ गए। कई बार बच्चों में भ्रम हो जाता है कि अरे हम तो समझ गए, लेकिन जब प्रश्न आते हैं तो तोते उड़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि ना मास्टर डेप्थ में गया ना स्टूडेंट डेप्थ में गया। लेकिन आप मेरी क्लास को कर लो। और कल भी मुझे कई बच्चों ने कहा कि सर हम आपकी जीएस की क्लास से ऑप्शनल के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, और मैं हंड्रेड परसेंट दावे के साथ कह रहा हूं, हंड्रेड परसेंट जो टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूं ज्योग्राफी ऑप्शनल के प्रश्न, ज्योग्राफी ऑप्शनल के प्रश्न आप सॉल्व कर दोगे, बस आप समझ जाना। और इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता कि जब आप जीएस की क्लास करके आप ज्योग्राफी ऑप्शनल के प्रश्न कर दो। जो लोग अभी जुड़े हैं मैं उनसे कहूंगा कि आप मेरी इंडियन ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी और World Geography की क्लास देख लो और ज्योग्राफी के मास्टर बन जाओ, मास्टर बन जाओगे, ऐसी क्लास है। बस क्या करना होगा, थोड़ा धैर्य के साथ अपने को रोक कर बैठना होगा चेयर पे, ताकि क्लास को धीरे धीरे समझ सको। क्लियर है? शुक्रिया, शुक्रिया आप सबको, शुक्रिया आप सबको, शुक्रिया। ओके ओके ठीक है। चलिए, हमने दो कंडीशन देख लिया कि आखिर ये जो हमारा पोलर एरिया है, पोलर एरिया है, वहां पर negative lapse rate of temperature या तापीय प्रलोमन की कंडीशन कैसे होगी, और दूसरा हमने जो मैदानी क्षेत्र है वहां पर भी समझ लिया। लेकिन एक और कंडीशन देखते हैं जो कि ज्यादा थोड़ा सा उलझा हुआ है, लेकिन कैसे उलझा रहेगा जब आप समझने का प्रयास कर रहे हैं, मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं, तो उसको भी समझ लेंगे। आइए उसको भी समझ लेते हैं। एक सेकंड। आप देखिए, ये सब समझाऊंगा। ये देखिए अभी ये जो स्थिति वन लिखा है ना, स्थिति वन, स्थिति टू, सब मैं समझाऊंगा, आप निश्चिंत रहें। यहां पर आइए, अब यह एक पर्वत है, ठीक है, यह एक, यह एक पर्वत है, ठीक है। पर्वत हम ऐसे ही तो बनाते हैं, इसी के बीच से हम सूरज निकालते थे बचपन में ना। अब देखिए यह पर्वत है, इसका मतलब क्या है, यह ऊंचा उठा हुआ भाग है और यह आपका पर्वतीय भाग, ठीक है, यह आपका पर्वत का ऊपर उठा हुआ भाग। और यह जो भाग है, यह जो नीचे की ओर है, यह, यह इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम घाटी कह सकते हैं। एक घाटी है, पर्वतों के बीच में निम्न भाग, निम्न ऊंचाई वाला भाग, नीचे की ओर धंसा हुआ भाग, ये क्या है, घाटी। इसको हम कहेंगे ये हमारी घाटी। अब इसका कुछ भी नाम कर रख दीजिए, है ना, चंबा की घाटी, किसी भी, अ, देहरादून की घाटी, जो भी घाटी आप बोल सकते हैं, ये घाटी है। इसके दोनों तरफ क्या है, आप देख सकते हैं ऊपर उठे हुए भाग हैं, दोनों तरफ ऊपर उठे हुए भाग, ठीक है। यहां पर थोड़ा सा तापीय प्रतिलोमन को हम समझते हैं। तो क्या होता है यहां पर देखिए, अंतरापर्वतीय घाटियों में तापीय प्रतिलोमन कैसे बनता है इसको समझते हैं। अब अच्छा, एक चीज आपने देखा होगा कि अभी हमने जो तापीय प्रतिलोमन की कंडीशन क्रिएट की, तापीय प्रतिलोमन जब हमने मैदानी क्षेत्र में देखा, जब हमने मैदानी क्षेत्र में देखा तो मैदानी क्षेत्र में समय कौन सा था, समय कौन सा था, समय था ठंडी का। हमने दिसंबर और जनवरी में ही तो देखा। मैदानी क्षेत्र में तापीय प्रतिलोमन की कंडीशन जो हम लोग क्रिएट कर पाए वह समय कब था, ठंडी का, दिसंबर और जनवरी का। अब देखिए जाड़े की रात में अब जब ऊपरी जो पर्वतीय भाग होता है वह पार्थिव विकिरण से जल्दी ठंडा हो जाता है और संपर्क में आने वाले वायु भी ठंडी हो जाती है। अब क्या हुआ, यह एक पर्वतीय क्षेत्र और समय है ठंडी का, ठीक है, समय है ठंडी का, अर्थात दिसंबर या जनवरी कुछ भी ले लो, दिसंबर ले लो या फिर जनवरी ले लो। अब दिसंबर एवं जनवरी के समय रात में अब यहां पर क्या हुआ, इस भाग को भी, इस पर्वतीय भाग को भी यहां पर देखिए ये रहा सूर्य, इससे इसको ऊष्मा दिन में मिला होगा, दिन में यह ऊष्मा चल के आया होगा। रात में क्या हुआ होगा, यह जो ऊष्मा इसको प्राप्त हुआ होगा, किसको, पर्वतीय भाग को, इस पर्वतीय भाग ने इस ऊष्मा को क्या किया होगा, अंतरिक्ष में भेजा होगा। जैसे दिन में सूर्य से हम क्या करते हैं, मैदानी क्षेत्र में भी हम लोग देखते हैं जब ठंडी का समय है, दिसंबर जनवरी का समय है, तो सूर्योदय 10 बजे 11 बजे मान लो हुआ, लेकिन प्रकाश आता है, उससे थोड़ी सी तो गर्मी आती है, तो हम कहते हैं अरे भैया आज कोहरा नहीं है, हम ले जाकर क्या कर, कपड़े फैला देते हैं, कपड़े सूख जाए। यही तो हम प्रयास करते हैं ना, हमारे कपड़े सूख जाते हैं। लेकिन रात में आप देखते हैं और ज्यादा ठंडी हो जाती है। दिन में टेम्परेचर 15-18 डिग्री सेल्सियस, 20 डिग्री सेल्सियस हो गया, लेकिन रात में टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है, 5 से 6 डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब यह हुआ कि रात में पृथ्वी ने जो ऊष्मा अपनी प्राप्त की थी उसको पूरा अंतरिक्ष में भेजकर पृथ्वी क्या हो चुकी है, ठंडी हो चुकी है। तो ऐसे ही तो होता है, हर रात को जो मौसम हमारा कम थोड़ा सा गर्म होता है, ये ठंडा हो जाता है। जैसे अभी देखिए दिन के समय टेम्परेचर कितना है, 45 डिग्री सेल्सियस, रात में टेम्परेचर कितना हो जाता है, 30 से 32 डिग्री सेल्सियस। तो टेम्परेचर में कुछ कमी जो आई, इसका मतलब क्या हुआ कि पृथ्वी ने अपनी ऊष्मा को अंतरिक्ष में भेज दिया। तो आखिर ये पर्वतीय भाग भी तो इसी पृथ्वी का भाग है ना, तो इसको दिन में ऊष्मा मिला, गर्म हुआ। रात को ये जो पर्वतीय भाग है पर्वतों का यह जो भाग है, ध्यान दीजिएगा, इसके ऊपर का जो भाग है, अब क्या करता है यह रात के समय तक, रात के समय तक अपनी जो इसने दिन में ऊष्मा प्राप्त की थी, दिन में जो ऊष्मा प्राप्त किया था इसने, ऊष्मा जो प्राप्त किया था उसको क्या कर देता है यह अंतरिक्ष में जल्दी से भेज देता है। यह उस प्राप्त ऊष्मा को अंतरिक्ष में क्या करेगा, भेज देगा। अब बताइए, जब अपनी ऊष्मा को इसने अंतरिक्ष में भेज दिया तो यह भाग क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा कि नहीं? बताइए, यह भाग क्या हो गया, ठंडा हो गया। अब पृथ्वी जब यह अपनी प्राप्त ऊष्मा अंतरिक्ष में भेज देगा तो यह देखो मैं लिख यहां पर रहा हूं, लेकिन कंडीशन कहां यहां की बता रहा हूं, मेरे पास रुको इसको मिटा देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, लेकिन ये पूरा मिट जाएगा। अच्छा रुकिए देखते हैं एक सेकेंड, हाँ ठीक है, अब देखो ये ठीक रहेगा। तो प्राप्त ऊष्मा अंतरिक्ष में भेज दिया, तो इसके वजह से पर्वत का यह जो ऊपरी भाग है, पर्वत का ऊपरी भाग, पर्वत का जो ऊपरी भाग है वह क्या हो जाएगा, ऊपरी भाग, पर्वत का जो ऊपरी भाग है वह क्या होगा, ठंडा हो जाएगा। पर्वत का ऊपरी भाग क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। अब पर्वत का ऊपरी भाग जब ठंडा हो गया तो इसके संपर्क में जो वायु आएगी, इसके संपर्क में जो वायु आएगी वह भी क्या होगी, वह ज्यादा ठंडी हो, वो भी क्या हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी। ठीक है, वायु भी क्या हो जाएगी, जो संपर्क में वायु आएगी वो भी ठंडी हो जाएगी। अच्छा एक चीज और नोट कर लो, जो ठंडी वायु होती है ना वह क्या होती है, भारी होती है। वह क्या होती है, भारी होती है। आप कैसे इसको समझोगे, आप देखो जब एसी वगैरह आप चलाते हो तो एसी की ठंडी हवा जमीन की ओर बैठती है, या फिर आप देखो कि जब आप खाना बनाते हो तो वहां पर क्या होता है, हवा गर्म हो जाती है, तो गर्म हवा को निकालने के लिए जो एग्जॉस्ट फैन लगाते हैं वो ऊपर लगाते हैं। इसका मतलब क्या है, और ऊपर क्यों लगाते हैं, ताकि वो गर्म हवा को बाहर निकाल सके। ठंडी हवा तो जमीन पर बनी रहती है, सतह पर नीचे बनी रहती है। ठीक है, अब देखिए यहां की जो वायु है ये क्या हो गई, यहां की जो वायु है वह हो गई खूब ठंडी। ठीक है, यहां की जो वायु है खूब ठंडी हो गई, और जो ठंडी वायु है वह क्या हो गई, भारी हो गई। ये कब हो रहा है, रात की कंडीशन है, ध्यान दीजिएगा ये रात की कंडीशन है। आ, कोई कह रहे हैं आ, सर सेवन ट्वेंटी पर, पर कर देख रहा हूँ, वाईफाई से कनेक्ट है, स्पीड भी अच्छी है, रिफ्रेश भी कर लिया लेकिन साफ नहीं आ पा रहा। क्या सभी को दिक्कत हो रही है क्या, सबको क्लियर नहीं दिख रहा है क्या? जैसे अभी इन्हीं का है, एक आईडी से ये आया। क्लास होती है बारह बजे से क्लास होती है।
क्लियर है? क्लियर दिख रहा है? क्लियर दिख रहा है? बाकी सब लोगों को तो क्लियर दिख रहा है, सब ठीक है, क्लियर दिख रहा है। आ, जिनको प्रीतम जी थे शायद, प्रीतम जी आपसे रिक्वेस्ट करूंगा एक बार ना मोबाइल को बंद करके नए सिरे से इस क्लास को चलाइए, शायद कुछ हो जाए। यहाँ पर आइए, तो देखो क्या हुआ, जाड़े की रात में ऊपरी पर्वतीय जो भाग है इसने क्या किया, अपनी ऊष्मा को अंतरिक्ष में भेज दिया। तो पृथ्वी का जब सतह अपनी ऊष्मा को अंतरिक्ष में भेजता है, वह किस माध्यम से भेजता है, पार्थिव विकिरण से। इसके कारण ये जो ऊपरी हमारा पर्वतीय भाग है जल्दी क्या हो गया, ठंडा हो गया। इसके संपर्क में आने वाली वायु भी क्या हो गई, वह भी क्या हो गई, ठंडी हो गई। अब ठंडी जो वायु है वह क्या करेगी, नीचे की ओर बैठेगी। अब दूसरी ओर तो चलो यहां की तो वायु क्या हो गई, ठंडी हो गई। दूसरी ओर घाटी क्षेत्र से ऊष्मा का जो बहिर्गमन है वह धीरे धीरे होता है, फलस्वरूप तापमान यहां पर ज्यादा, हवा भी यहां पर गर्म होती है। इसका क्या मतलब है, ये देखिए, तो हमने ये तो देख लिया कि भैया ये वाला भाग इसने क्या किया, अपनी ऊष्मा को अंतरिक्ष में जल्दी भेज दिया। लेकिन ये जो घाटी वाला भाग है, घाटी से ऊष्मा का जो बहिर्गमन है, यहां से ऊष्मा का जो बहिर्गमन है अर्थात ऊपर की ओर जाना, वह धीरे धीरे होता है, वह धीरे धीरे होता है। अब आप खुद समझो कैसे इसको समझोगे। आप क्या करो, खिचड़ी वगैरह या दाल ले लो, दाल को आप क्या करो, थाली में निकालो, जल्दी ठंडा हो जाएगा, है ना, क्योंकि क्या है वह एक प्लेन एरिया है, प्लेन एरिया है और वह पतली परत है, तो जल्दी से क्या हो जाएगा, उसका गर्मी या उसका हीट, उसकी ऊष्मा बाहर आ जाएगी। लेकिन अगर आप उसी दाल को कढ़ाई में रख दो, आपने देखा होगा कई बार हम लोग रेस्टोरेंट में जाते हैं तो दाल को क्या करते हैं, बाल्टी में देते हैं। जी हाँ, इतनी बड़ी बाल्टी होती है उसमें देते हैं दाल को। वह दाल बाल्टी में इस वजह से देते हैं ताकि खूबसूरत भी लगे, दूसरा उसको जो है कि वो जल्दी ठंडी ना हो, जल्दी वो ठंडी ना हो, तो इस तरह का प्रयास। अब देखो ये घाटी वाला जो क्षेत्र है रात के समय ये भी अपनी ऊष्मा अंतरिक्ष में भेजता जरूर है, लेकिन यहाँ जो घाटी वाला क्षेत्र है यहाँ से जो पार्थिव विकिरण होगा, पार्थिव विकिरण जो होगा वह धीरे धीरे होगा। पार्थिव विकिरण क्या होगा, धीरे धीरे। अब देखिए जब पार्थिव विकिरण धीरे धीरे होगा तो ऊपरी घाट, यह जो ऊपरी पर्वतीय भाग है इसकी तुलना में यहां पर तापमान क्या होगा, ज्यादा होगा। यहां पर क्या होगा, तापमान ज्यादा होगा। अब देखो स्वाभाविक है, इसने अपनी ऊष्मा को जल्दी भेज दिया। ये कहा, इसको कैसे समझोगे, आपने एक दाल को निकाला थाली में, जल्दी दाल ठंडी हो गई, ठीक है, यहां पर बाल्टी में आपने भर कर रखा है दाल, वह जल्दी ठंडी नहीं हो रही, तो यहां वाली दाल क्या होगी, गर्म रहेगी ना। ठीक इसी तरह से इसको समझ लीजिए, घाटी वाला क्षेत्र जो कि संकीर्ण क्षेत्र है, गहरा भाग है, यहां से ऊष्मा ऊपर की ओर जाने में समय लगेगा, धीरे धीरे जाएगा। तो यहां पर टेम्परेचर क्या है, ज्यादा है सापेक्षिक रूप से, इसकी तुलना में, ऊपरी भाग की तुलना में यहां पर टेम्परेचर ज्यादा है। अब देखो घाटी क्षेत्र में हो गया तापमान ज्यादा, और तापमान जब यहां पर जाता तो वायु भी क्या होगी, गर्म होगी, और गर्म जो वायु होती है वह क्या होती है, हल्की होती है, हल्की होती है। अब देखिए यहां पर क्या हो गया, यहां पर जो वायु है, यहां पर जो वायु है ये क्या हो गया, गर्म हो गया, ये गर्म हो गया। तो अब ऐसी कंडीशन में क्या होगा, यह जो वायु है ना ऊपर वाली ठंडी वायु, ये नीचे की ओर आएगी घाटी में, ये क्या करेगी, नीचे की ओर घाटी में आएगी, ठीक है, नीचे में घाटी की ओर आएगी। तो जब ठंडी वायु नीचे घाटी में आएगी तो क्या गर्म वायु यहीं पर रहेगी? नहीं, गर्म जो वायु है इसको ऊपर की ओर उठाया जाएगा। यह जो गर्म वायु है यह यहां पर ऊपर की ओर उठाया जाएगा, ठीक है। अब देखिए, तो अब यहां पर कंडीशन क्या हो गई कि जो पर्वतीय ऊपर के पर्वतों का भाग की जो ठंडी हवा है वह नीचे की ओर आ रही है। नीचे की ओर जब आई तो ठंडी हवा चूंकि भारी है और इस ढाल के सहारे, ध्यान दीजिएगा, यह पर्वतों के ढाल के सहारे वह नीचे की ओर उतरेगी, तो घाटी का जो टेम्परेचर है उसको कम कर देगी, क्योंकि ठंडी हवा आ गई तो क्या कर देगी, पर्वत की ऊपर से ठंडी हवा आ रही है तो घाटी का टेम्परेचर कम हो गया, ऊपर का टेम्परेचर क्या हो गया, ऊपर का टेम्परेचर क्या हो गया, ऊपर का टेम्परेचर ज्यादा हो गया। फिर से अब देखो, अब देखो नीचे ठंडी वायु, ऊपर गर्म वायु, तापीय प्रतिलोमन हुआ क्या, तापीय प्रतिलोमन हुआ कि नहीं बताइए, तापीय प्रतिलोमन हुआ कि नहीं? क्लियर, वेरी गुड, ठीक। तो अब देखो, तो हमने क्या किया, पर्वतीय क्षेत्रों में भी क्या कर दिया, तापीय प्रतिलोमन क्रिएट कर दिया। पोलर एरिया में भी हो गया, मैदानी क्षेत्र में भी हो गया, पर्वतीय क्षेत्र में हो गया। अब देखिए इसको समझाते हैं। यहां पर देखिए हमने कहा अंतर पर्वतीय घाटी, अंतर पर्वतीय घाटियों का मतलब क्या है, ऐसी घाटियां जो पर्वतों के मध्य में, पर्वतों के मध्य में घाटियां। यहां पर जो तापीय प्रतिलोमन होता है वह कैसे होता है? जाड़े की रात होती है तो ऊपरी, जब ठंडी का समय है तो जाड़े की रात में ऊपरी पर्वतीय भाग, ये रहा ऊपरी पर्वतीय भाग, ये क्या करेगा? तीव्र गति से पार्थिव विकिरण करेगा। जब पार्थिव विकिरण तीव्र गति से करेगा तो ठंडा जल्दी हो जाएगा, इसके संपर्क में आने वाली वायु भी क्या हो गई? ठंडी हो गई। वहीं जो घाटी क्षेत्र है यहां से पार्थिव विकिरण धीरे धीरे से होगा, इसलिए ऊष्मा यहां पर क्या होगी? हीट लंबे समय तक बनी रहेगी और इस हीट के कारण यहाँ की जो वायु होगी वो क्या होगी? गर्म होगी। अब देखिए ऊपर की जो ठंडी वायु है जो कि भारी भी है, तो भारी और ठंडी वायु क्या करेगी? ढाल के सहारे नीचे की ओर उतरेगी। अर्थात जो भारी वायु है वो गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से नीचे की ओर घाटी की ओर आएगी। ऊपर से नीचे की ओर जो पवन आ रही है, जो कि ठंडी पवन है, इसको बोलते हैं केटाबेटिक विंड, केटाबेटिक पवन। तो केटाबेटिक पवन कौन सी? जो ठंडी पवन है, जो कि ठंडी पवन है, ये क्या करेगी? नीचे की ओर जाएगी, तो तापमान, घाटी के तापमान को क्या कर देगी? नीचा कर देगी। इसने घाटी के टेम्परेचर को क्या कर दिया? कम कर दिया। लेकिन घाटी की जो पवन है वह तो क्या है? गर्म है, और जो गर्म है वह पवन कैसी होती है? हल्की होती है। मैंने किचन का एग्जाम्पल आपको दिया, वह हल्की होती है, तो वह क्या करेगी? ऊपर की ओर आएगी। वह क्या करेगी? ऊपर की ओर आएगी, और उसको बोलते हैं एनाबेटिक पवन, उसको बोलते हैं एनाबेटिक पवन। तो अब देखिए यहां पर गर्म वायु को क्या किया जाएगा? ठंडी वायु के द्वारा ऊपर उठा दिया गया, तो नीचे हो गई ठंडी वायु, जिसका, जिसको हम बोल रहे हैं केटाबेटिक पवन, ऊपर आ गई गर्म वायु जिसको बोल रहे हैं एनाबेटिक विंड। ठीक है, अर्थात ऊपरी भाग में यहां पर भी गर्म हवा हो गई, नीचे ठंडी हो गई, यहां पर भी कंडीशन तापीय प्रतिलोमन की आ गई। क्लियर? क्लियर समझ पाए कि नहीं आप लोग? Okay, very good. तो अब देखिए, अब इससे क्या होगा? घाटी में बनेगा कोहरा, घाटी में बनेगा कोहरा। तो आप देखो ठंडी के समय हम लोग देखते हैं कि आ, हमें विजिबिलिटी कम हो जाती, कोहरा बनता है। ये कोहरा क्यों बना? क्योंकि तापीय प्रतिलोमन हुआ। कैसे? जब दिसंबर और जनवरी का समय है, मैदानी क्षेत्र की पहले हम बात करते हैं, तो दिसंबर और जनवरी के समय मैदानी क्षेत्र का जो सरफेस है, हमारी जमीन की सतह क्या हो गई?
वह हो गई जो है कि ठंडी। ठंडी जमीन के संपर्क में आने वाली जो वायु है, जमीन के संपर्क में आने वाली जो वायु है वह क्या हो गई, ठंडी हो गई। लेकिन ऊपर वाली वायु इतनी ठंडी नहीं है, तो नीचे वाली जो वायु ठंडी है उसके ऊपर गर्म वायु, यहां पर इस तरह से क्या होता है, कोहरा की कंडीशन क्रिएट होती है। कोहरा है क्या? दरअसल जो हमारे वायुमंडल में नमी है ना, जो नमी है वही जल के बूंदों में कन्वर्ट होने का एक प्रोसीजर है। चूंकि ठंडी का समय है तो हमारे वायुमंडल में बहुत ज्यादा नमी नहीं है कि वो जल की बूंद बन सके। आपको पता है जो वाष्प होता है वह जब ठंडा होता है तो क्या हो जाता है, जल के बूंद में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन ठंडी के समय चूंकि बाष्पीकरण इतना ज्यादा नहीं हुआ, बाष्प इतना ज्यादा नहीं है, इसके वजह से क्या होगा, जो नमी थोड़ी बहुत है, जो थोड़ी बहुत नमी है वह कोहरे छोटे-छोटे जल के बूंदों में, जल तो नहीं बन पाएगा लेकिन हाँ उसके बीच की कंडीशन में वह कोहरा बन जाता है। तो जैसे मैदानी क्षेत्रों में कोहरा बनता है, यहाँ पर घाटी क्षेत्र में भी तापीय प्रतिलोमन की कंडीशन में घाटी में क्या बनेगा, कोहरा। इसलिए बस्तियां और जो खेत होते हैं वह सामान्यतः ऊपरी भाग में बसाए जाते हैं। तो जब पर्वतीय क्षेत्र में जाओगे तो आपको पता चलेगा ऊपरी भाग में क्या है, बस्तियां हैं, खेत हैं। जैसे आप देखो, आप क्या करो, आप जो है कि भारत में जो सेब होता है, जो एप्पल होता है, इसके बाग देखने जाओ तो आपको घाटी क्षेत्र में नहीं मिलेगा, वो कहां मिलेगा, ऊपरी भाग, क्योंकि घाटी वाले क्षेत्र में तो कोहरा बना रहता है और कोहरे की कंडीशन में फसलों का विकास नहीं हो पाता, ना ही वह मानवीय आवास के बहुत अनुकूल होता है। दो दिन, चार दिन, दस दिन कोहरा ठीक लगता है, हमेशा के लिए तो ही कोहरा ठीक लगता है। तो इसी के कारण आप जब वहां पर जाओगे तो आपको पता चलेगा सेब के जो बाग है वह ऊपरी भाग में देखने को मिलेंगे। ठीक है, पर्यटकों के लिए भी जो व्यवस्थाएं होती हैं वह ऊपरी भाग में ही होती हैं। तो इस चीज को समझ गए। अब देखो यह था स्थिति दो। स्थिति तीन में क्या है? अभी आप कहोगे सर स्थिति एक तो बताया नहीं, स्थिति एक जो था वही तो था मैदानी क्षेत्र का, वही मैदानी क्षेत्र का, फिर से उसको बताऊंगा। देखो तीसरी स्थिति में क्या हुआ, जब हम ध्रुवीय क्षेत्र में गए, ये हमारा ध्रुवीय क्षेत्र, ये रहा नॉर्थ पोल, ये हमारा साउथ पोल। चूंकि यहां पर क्या है, बर्फ का ही विस्तार है, है ना, बर्फ का विस्तार है। बर्फ के विस्तार, जहां पर बर्फ का विस्तार है तो बर्फ के संपर्क में जो वायु आएगी वह क्या हो गई, ठंडी हो गई। तो यहां की जो वायु है इसके संपर्क में आएगी वह ठंडी हो गई, लेकिन उस ठंडी वायु के ऊपर वाली जो वायु है वह इतनी ठंडी नहीं होगी क्योंकि वो तो बर्फ के संपर्क में है ही नहीं। तो यहां पर भी हमने तापीय प्रतिलोमन करवा दिया।
अब देखो मैदानी क्षेत्र में जाड़े की जब लंबी रात होती है हमारे यहां पर, और जाड़े की लंबी रात में क्या हुआ, तीव्र पार्थिव विकिरण के कारण जो हमारी जमीन है वह ठंडी हो गई, और जब जमीन हमारी ठंडी हो गई, सतह ठंडी हो गई, तो उसके संपर्क में जो वायु है वह भी क्या हो जाएगी, बहुत अधिक ठंडी हो जाएगी। लेकिन चूंकि अब देखिए ये रहा ये जमीन हमारा, और इसके संपर्क में जो वायु है खूब ठंडी हो गई, खूब ठंडी हो गई, लेकिन ऊपर की वायु तो इतनी ठंडी नहीं है ना, ऊपर की वायु इतनी ठंडी नहीं है। तो यहां पर क्या पता चला, ठंडी वायु के ऊपर जो वायु है वो क्या है, गर्म वायु है। तो इसको बोलते हैं सामान्य प्रकार का तापीय प्रतिलोमन। सामान्य प्रकार का तापीय प्रतिलोमन हमें कहां दिखाई दे रहा है, मैदानी क्षेत्र में। और मैदानी क्षेत्र में कब दिखाई दे रहा है, ठंडी के समय। अर्थात ये कब होगा, इसके लिए कौन कौन सी दशाएं चाहिए, जब क्या हो, स्वच्छ आकाश हो। स्वच्छ आकाश होगा अर्थात वायुमंडल में जलवाष्प नमी नहीं होगा, तभी यह जो पृथ्वी है या सतह है जब अपनी ऊष्मा को अंतरिक्ष में भेजेगा तो पूरी ऊष्मा अंतरिक्ष में जा सकेगी। जैसे आप देखो थार का मरुस्थल, ठंडी के समय वहां पर थोड़ी सी दिन में तो गर्मी पड़ी, लेकिन रात में टेम्परेचर क्या हो गया, एकदम ठंडा हो गया। तो कब होगा, जब स्वच्छ आकाश हो, जिससे जो पृथ्वी की सतह अपनी ऊष्मा को अंतरिक्ष में भेज रही है वह ऊष्मा को अंतरिक्ष में भेज ले और सतह जो है कि एकदम ठंडी हो जाए। शुष्क हवा हो, अब देखिए शुष्क हवा का मतलब जब नमी ज्यादा होती है, जैसे इस समय मानसून के समय आप देखते हैं नमी ज्यादा है तो ये नमी हमारी सतह को ज्यादा ठंडा नहीं होने देता। इसलिए जब शुष्क हवा होगी तो शुष्क हवा पृथ्वी के द्वारा जो ऊष्मा अंतरिक्ष में भेजी जा रही है इसको जाने देगी। मंद समीर हो अर्थात हवा धीमी गति से चल रही हो, क्योंकि अगर हवा धीमी गति से नहीं तीव्र गति से चलेगी तो टेम्परेचर क्या हो जाएगा, ट्रांसफर हो जाएगा। जो यह पृथ्वी का सतह, यह जो भाग जितना ठंडा होना चाहिए था उतना ठंडा नहीं हो पाएगा। अर्थात ठंडे सरफेस से हवा तीव्र गति से निकल गई, इसकी ठंडी को लेकर चली गई, तब तो यहाँ का वायुमंडल उतना ठंडा नहीं हो पाएगा। लेकिन जब धीमी गति से हवा चलती है तो यह सतह भी ठंडा रहेगा, इसके संपर्क में आने वाली हवा भी ठंडी रहेगी और यह हवा इतनी ठंडी नहीं हो पाएगी, अर्थात इसकी तुलना में गर्म रहेगी। तो इसी से क्या होता है, यह जो मैदानी क्षेत्रों में तापमान का व्युत्क्रमण हुआ, इससे घने कोहरे का निर्माण होता है और यह जो कोहरा है हमारे यातायात में बाधा उत्पन्न करता है। क्या आप इसको समझ पाए? अब बताइए, क्या हम तापीय प्रतिलोमन को लिख सकते हैं कि नहीं, या किसी को समझा सकते हैं कि नहीं, बहुत साइंटिफिक तरीके से, बहुत आसान तरीके से।
आ, किसी आईडी से पूछा जा रहा है सर आप क्या क्या पढ़ाते हो? अभी देखो मैं ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूँ, है ना, करेंट अफेयर्स पढ़ा रहा हूँ, इन्वायरमेंट पढ़ा रहा हूँ और ऐप पर एनसीईआरटी पढ़ा रहा हूँ। आने वाले समय में जो सेगमेंट स्टार्ट करूँगा वो भी शानदार होगा, लेकिन अभी नहीं करूँगा, थोड़ा सा अभी उस पर काम करना रह गया है। ओके, समझ गए आप लोग? वेरी गुड, वेरी गुड। चलिए इसके आगे की जर्नी को हम लोग कल तय करेंगे, ठीक है। आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट सूचना है कि आप मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाइए, जिससे क्लास की सूचनाएं मिलती रहें। टेलीग्राम चैनल का नाम है Sunil Verma Unacademy, link video के डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। और जो सबसे बड़ी सूचना है वह यह है कि जब भी आप, जब भी आप कोर्स लो, अनअकैडमी का Subscription लो, तो मेरा रेफरल कोड है ये, मेरा रेफरल कोड और मेरा एजुकेटर कोड SUNILV है। जब आप इसका प्रयोग करेंगे तभी क्या हो पाएगा, आपको डिस्काउंट मिल पाएगा और साथ ही साथ मेरा पर्सनल गाइडेंस मिल पाएगा। तो अगर आपको लगता है कि सर का पर्सनल गाइडेंस चाहिए तो इस कोड को Subscription लेते समय जरूर कंफर्म कर लीजिएगा, ठीक है। चले, ऑफर ये चल रहा है कि अगर दो साल या उससे अधिक समय का आप Subscription लेते हैं तो एक साल का Subscription FREE मिलेगा। लेकिन फिर से ध्यान दीजिएगा, जो एजुकेटर या रेफरल कोड है इसको आप जितनी बार देख सकते हो, कंफर्म कर सकते हो, कंफर्म कर लीजिएगा। ऑप्शनल चालू हो रहा है, ऑप्शनल आप पढ़ सकते हो और आप मुझसे भी जुड़े रह सकते हो। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, thank you so much.